AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, बोर्ड परीक्षा निकट होने के कारण आपको पर डे जो है Hindi से रिलेटेड जो भी टॉपिक है वो दी जा रही है। प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और ना सब्सक्राइब किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक। और Hindi से रिलेटेड जो जानकारियां हैं वो आप पीछे पिछले वीडियो में चैनल पर जाकर विजिट भी कर सकते हैं। आज हम लोग जो है पढ़ेंगे अलंकार, ठीक है, खासकर कक्षा 10 के छात्रों के लिए और कक्षा 12 के छात्रों के लिए जो इम्पोर्टेंट अलंकार, अलंकार तो बहुत है लेकिन जो इम्पोर्टेंट पूछा जाने वाला बोर्ड परीक्षा में है उसको दिया जा रहा है। तो सबसे पहले हम जानते हैं अलंकार होता क्या है, हालांकि इसकी डेफिनेशन नहीं पूछी जाएगी। अलंकारो इति अलंकारः, शोभाकारक पदार्थ को अलंकार कहते हैं, ठीक है, शोभाकारक पदार्थ को अलंकार कहते हैं। कहने का मतलब किसी काव्य में वे शब्द या तत्व जो काव्य की शोभा में वृद्धि कर दे उसे अलंकार कहते हैं। अलंकार में गहना होता है, जिस प्रकार से औरत आभूषण पहनती है और सुंदर लगती है, ठीक उसी प्रकार Hindi की कुछ शब्द होते हैं जिसे कवि इस्तेमाल करके और काव्य में काव्य को शोभायमान कर देते हैं, जिससे एक लोलुपता सी उत्पन्न हो जाती है और लोग रुचिपूर्वक उसको पढ़ते हैं और उसका आनंद लेते हैं, ठीक। तो अलंकार दो प्रकार का होता है, मुख्य रूप से अलंकार के दो भेद हैं। एक है आपका शब्दालंकार, कौन सा? शब्दा अलंकार, और दूसरा है आपका अर्थालंकार। अर्था अलंकार। तो अलंकार के दो भेद, शब्दालंकार और अर्थालंकार। अब शब्दालंकार में अगर पढ़ा जाए तो मेन जो है आपका अनुप्रास है, यमक, श्लेष, तीन ही होते हैं। शब्दालंकार के तीन भेद हैं। कहने का मतलब शब्दालंकार क्या होता है कि वह अलंकार जिसमें कोई शब्द विशेष प्रकट होकर उस काव्य की शोभा में वृद्धि कर देता, उसे शब्दालंकार कहते हैं। शब्दालंकार के तीन भेद हैं। शब्दालंकार के तीन भेद हैं। पहला आपका है अर्थालंकार। कौन सा? अर्था अलंकार।
ठीक, और दूसरा जो है, ओह सॉरी, यहां गलत मैं बोल गया भाई, अर्थालंकार बोल दिया। शब्दालंकार के तीन भेद हैं, जिसमें आपका अनुप्रास अलंकार, अनुप्रास अलंकार और दूसरा जो है यमक अलंकार और तीसरा जो है श्लेष अलंकार, श्लेष अलंकार। ये तीन जो है शब्दा के हैं। और अर्थालंकार जो है वो किसी अर्थ विशेष पर काव्य की शोभा में वृद्धि होती है। अर्था के तो हैं सैकड़ों भेद, लेकिन उसमें से प्रमुख जो है उनको पढ़ाया जाएगा। आज हम लोग जो है अनुप्रास अलंकार और यमक और श्लेष पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले अनुप्रास अलंकार क्या है उसको पढ़ा जाए। अनुप्रास अलंकार, अनुप्रास अलंकार जहां पर वर्णों की, माने जिस अलंकार में वर्णों की आवृत्ति होती है वहां अनुप्रास अलंकार होता है। जिस या जिस काव्य में वर्णों की आवृत्ति से काव्य की शोभा बढ़ती है वहां अनुप्रास अलंकार होता है। ठीक, जैसे कोई भी एग्जाम्पल ले लीजिए जहां वर्णों की बात हो, जैसे तरनि तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, उदाहरण दे रहे हैं, उदाहरण, ठीक है। तरनि तनुजा तटि तमाल तरुवर बहु छाए। ठीक, तो व्याख्या अगर इसकी करनी हुई तो आप बता सकते हैं कि इस काव्य में त वर्ण की आवृत्ति हुई है, कई बार ये त आया हुआ है त वर्ण, इसलिए यहाँ अनुप्रास अलंकार है। ठीक, ऐसे चच्चू की चाची ने चांदनी रात में चच्चू को चांदी के चम्मच चांदी के चम्मच से चटनी चटाई, या देखिए च वर्ण की आवृत्ति होती है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। ठीक, तो ये रहा आपका अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास अलंकार क्या होता है? जिस काव्य में वर्णों की आवृत्ति होती है, कई बार होती है, मतलब वहां अनुप्रास अलंकार होता है। अब चलिए हम लोग जो है देखते हैं यमक अलंकार। पहला आपने अनुप्रास देख लिया, दूसरा देखते हैं यमक अलंकार। जिस काव्य में जिस काव्य में एक ही शब्द एक ही शब्द कई बार प्रयुक्त होकर काव्य की शोभा बढ़ाते हैं तथा उनके अलग अलग अर्थ होते हैं, अलग अलग अर्थ होते हैं, वहां यमक अलंकार होता है। कौन सा? यमक अलंकार होता है। ठीक, इसका उदाहरण देखा जाए, यमक अलंकार का उदाहरण। जैसे एक एग्जांपल है, कनक कनकते सौगुनी मादकता अधिकाय। उदाहरण लिख लेते हैं भाई, उदाहरण कनक कनकते, कनक कनक ते सौगुनी सौगुनी मादकता अधिकाय।
वही खाए बौरात नर, वही खाए बौरात नर, और इह पाए बौराए, इह पाए बौराए। ठीक, तो यहाँ देखिए एक ही शब्द दो बार यूज हुआ है, कनक कनक। एक कनक का तात्पर्य होता है धतूरा, एक कनक का तात्पर्य धतूरा, और दूसरे कनक का तात्पर्य क्या है? स्वर्ण धातु, स्वर्ण। तो इस काव्य में कनक दो बार यूज हुआ है। एक कनक का तात्पर्य धतूरा, धतूरा अगर कोई आदमी खा ले तो क्या होगा? बौरा जाएगा, पागल हो जाएगा। और दूसरा कनक स्वर्ण, अगर किसी के सोना मिल जाए, स्वर्ण धातु मिल जाए, आज तो रेट आप आजकल जान ही रहे हैं, सबसे महंगी धातु है, अरे तो उसका भाई बन जाएगा, इसलिए वो बौरा सा जाएगा। तो इसीलिए कहा गया है कि कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिका वो पाए वो खाए बौराज, माने उसको खाए, पहले वाले को खा ले तो बौरा जाएगा और दूसरे वाले को पा जाए तो भी बौरा जाएगा। ठीक, तो अब हम लोग एक लास्ट तीसरा पढ़ेंगे शब्द का, कौन सा है? श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार। ठीक, जिस काव्य में, जिस काव्य में एक ही शब्द एक ही बार प्रयुक्त हो, एक ही बार प्रयुक्त हो, परंतु उसके अनेक अर्थ हों, अनेक अर्थ हों,
मैं भी जाता
तो वहां श्लेष अलंकार होता है। ठीक,
मैं भी जाता
एक इसका एग्जाम्पल देख लिया जाए। चरण धरत चिंता करत, उदाहरण है, चरण
मैं भी जाता
धरत चिंता करत, चिंता करत, और चितवत चारिहु ओर, चितवत
मैं भी जाता मैं भी।
चारिहु चारिहु ओर सुबरन को खोजत फिरत, सुबरन सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर, कवि व्यभिचारी चोर। ठीक, तो ये है सुबरन जो है, चरण धरत चिंता करत चितवत चारि ओर सुबरन को खोजत फिरत, यह ठीक है ना, फिरत कवि व्यभिचारी चोर। यहाँ सुबरन शब्द एक ही बार आया है, लेकिन इसके अर्थ अलग अलग हैं। जैसे कवि के लिए सुबरन का तात्पर्य क्या हो जाएगा? सुंदर वर्ण। क्या हो जाएगा? सुंदर वर्ण। और व्यभिचारी के लिए सुंदर नारी, इसके लिए सुंदर स्त्री या नारी। और चोर के लिए भाई क्या होगा? चोर के लिए सुवर्ण का तात्पर्य स्वर्ण, सोना, धातु। ठीक, तो शब्द एक ही शब्द काव्य में प्रयुक्त होकर अनेकों अर्थ लेकर उस काव्य की शोभा को बढ़ाता है। तो ये रहा शब्दालंकार। ठीक, शब्दालंकार के तीन भेद, अनुप्रास, यमक और श्लेष। अनुप्रास में जिस काव्य माने जिस काव्य में वर्णों की आवृत्ति होकर और काव्य की शोभा बढ़ रही वहां अनुप्रास अलंकार होता है। यमक अलंकार में जिस काव्य में एक ही शब्द एक ही बार माने एक या दो से दो या दो से अधिक बार प्रयुक्त होकर उस काव्य की शोभा बढ़ाए और उसके अर्थ अलग अलग हो, यहाँ यमक अलंकार होता है। और श्लेष अलंकार में जिस काव्य में एक ही शब्द एक ही बार हो प्रयुक्त हो परंतु उसके अर्थ अलग अलग हो और काव्य की शोभा बढ़ रही हो तो वहाँ श्लेष अलंकार होता है। धन्यवाद। प्लीज चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिए। धन्यवाद।
अंडा।